आज के दौर में हादसे का कोई भरोसा नहीं है। कब किस वजह से किस हादसे का शिकार हो जाए ये भी कहा नहीं जा सकता है। तो वहीं अक्सर ऐसे हादसों में लोग असमय ही अपनी जान भी गंवा देते हैं। मगर कभी-कभी ऐसा चमत्कार भी होता है कि जब इंसान की जान हलक में अटक जाए और कहीं से कोई दूत आकर आपको बचा ले। जी हाँ, सोमवार को ऐसा ही हुआ है पलामू जिले के डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन पर, जहां एक महिला और उसके बच्चे के लिए RPF जवान फरिश्ता बनकर आए और मौत की मुंह से उन्हें बचा लिया। आज हम आपको इस खबर के माध्यम से इससे जुड़ी बातों को बताने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले जो दर्शक हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे अपील है कि हमारे चैनल Loktantra19 और द ग्राम सभा को फेसबुक पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। जोहार, मैं सीमा कच्छप और आप देख रहे हैं Loktantra19। दरअसल daltanganj railway station पर सोमवार को garhwa रोड की तरफ जाने वाली पैसेंजर ट्रेन खड़ी थी। वहीं पैसेंजर ट्रेन जैसे ही खुली, एक महिला और बच्चा ट्रेन पर चढ़ने लगे। इसी दौरान में महिला और बच्चा प्लेटफॉर्म से फिसल गए। वो पटरी पर गिरने ही वाले थे कि मौके पर मौजूद RPF जवानों की नजर उन पर पड़ी और जवानों ने दोनों को बाहर खींचकर बचा लिया। इधर जैसे ही घटना की सूचना रेलवे अधिकारियों को मिला, तत्काल ट्रेन को रोक दिया गया, जिसके बाद जवानों ने महिला और उसके बच्चे को ट्रेन पर बैठा दिया। वहीं जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल महिला और उसके बच्चे की पहचान नहीं हो पाई है। वहीं इस दौरान घटनास्थल पर मौजूद RPF के इंस्पेक्टर बनारसी यादव ने बताया, RPF जवानों ने उन्हें बचा लिया था। वहीं महिला और उसके बच्चे से पूछताछ नहीं की जा सकी थी क्योंकि महिला को ट्रेन पकड़कर जाना था। वैसे यह पहली घटना नहीं है, ऐसे ही एक और घटना कुछ दिन पहले ही daltanganj railway station पर घटी थी, जहां पर एक यात्री रेलवे पटरी पर गिरने वाला ही था कि RPF जवानों ने दौड़कर उसे बचा लिया था। garhwa रोड रेलवे स्टेशन पर भी एक महीने पहले इसी तरह की घटना हुई थी, जिसमें RPF के जवानों ने एक यात्री को बचाया था। इस तरह daltanganj railway station पर जवानों की तत्परता से दो जान बच गई। गनीमत थी कि वो वहां पे मौजूद थे, लेकिन ऐसे हादसे कहीं भी हो सकते हैं। जरूरी नहीं कि हर वक्त कोई आपको बचाने वाला वहां पर मौजूद हो, इसलिए जरूरत है थोड़ी सी सावधानी बरतने की। कोशिश हो कि कभी भी ऐसी चलती ट्रेन पर चढ़ने की कोशिश ना की जाए, क्योंकि ऐसी आपकी छोटी सी लापरवाही बड़ी दुर्घटना का कारण बन सकती है। बाकी आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जोहार।